तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं Dainik rashifal दिनांक 14 फरवरी 2024 बुधवार के दिन का। तो आज के Dainik rashifal के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान गणेश जी की कृपा से आज 12 में से 7 राशि वालों को भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। इन 7 राशियों में आज है मेष, वृषभ, मिथुन, कर्क, तुला, वृश्चिक और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियाँ हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज माघ मास शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है, बुधवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत रेवती नक्षत्र से होगी और मीन राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल 7 बजे होगा और सूर्यास्त शाम के छः बज के दस मिनट पर होगा। आज राहु काल दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट से आरंभ होकर के दोपहर एक बज के उनसाठ मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा उत्तर दिशा में। तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देव के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज अभिजीत मुहूर्त उपलब्ध नहीं है। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्यक्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मेष राशि वालों के लिए आज व्यावसायिक यात्राएं ज़्यादा सफल नहीं रहेगी, नए आर्डर कम मिल पाएंगे और आपके कार्यक्षेत्र में जूनियर सहकर्मी आपके लिए समस्या उत्पन्न कर सकते हैं, सतर्क रहें। पारिवारिक स्थिति अच्छी रहेगी। समय पर निर्णय न लेने से आज आपको आर्थिक नुकसान रहेगा। लव लाइफ में आज आपके लिए बड़ा दिन होने वाला है। लव पार्टनर से मधुर शब्दों में प्रेम की बौछार होगी। अवैध साधनों का उपयोग करने से आपको बचना चाहिए। कुछ लोग अनिद्रा रोग से आज परेशान रह सकते हैं, आराम की आवश्यकता रहेगी। आज आपका लकी नंबर 1 है, लकी रंग नीला रंग है। आज आपको भाग्य का साथ 85% प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात द्वादश ज्योतिर्लिंग का नाम लेकर दिन की शुरुआत करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
अपने काम के प्रति बहुत ही सतर्क आप रहें। नई तकनीक सीखने का प्रयत्न करें। घर के कार्यों में पत्नी का पूर्ण सहयोग कर पाएंगे, जिससे घर का माहौल अच्छा रहेगा। शेयर मार्केट में निवेश से या ऑनलाइन गेम के माध्यम से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। आज का दिन प्रेमी युगलों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। कई लव पार्टनर का प्रेम संबंध जीवन भर के बंधन में बदलने की प्रबल संभावना रहेगी और आज सर में चोट आदि लगने के योग बन रहे हैं, इसलिए आज सावधानी अवश्य रखें। आज आपका लकी नंबर तीन है, लकी रंग सुनहरा रंग है। आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी की पूजा करें, हरी दुर्वा और गुड़ चढ़ाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। अपनी क्रिएटिविटी के कारण अपने कार्य को बहुत अच्छे से हैंडल कर पाएंगे। अपने करियर संबंधी सभी उपलब्धियों को संजोकर रखने का दिन है। आपका प्रयास पारिवारिक माहौल को बहुत अच्छा करेगा। जोखिम भरे निवेश से बचने के लिए आपको सभी शर्तों को पढ़ना आवश्यक है। आज आपका लव पार्टनर आपको मनचाहा गिफ्ट दे सकता है, जिससे आप संतुष्ट रहेंगे। और आज पीलिया रोग से पीड़ित व्यक्ति को आज बहुत आराम मिल पाएगा। वैसे अपने स्वास्थ्य का आज आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए। आज आपका लकी नंबर चार है, लकी रंग गुलाबी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ अठहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के द्वादश नामों का उच्चारण करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कैरियर में मजबूती के लिए अतिरिक्त जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे। मित्रों के सहयोग से आज कोई व्यापार प्रारंभ कर सकते हैं। परिवार में बच्चों की परीक्षा की तैयारी में सहयोग करेंगे, बेहतर होगा। धन आगमन के कई साधन आपके बनेंगे और ऑनलाइन माध्यमों से भी धन लाभ के योग हैं। प्रेम करने वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज कुछ लोग हृदय से संबंधित रोग से परेशान रहेंगे। अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आज आपका लकी नंबर सात है, लकी रंग ऑरेंज रंग है। आज आपको भाग्य का साथ बहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है, प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी को पंचामृत से स्नान करावें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कर्मचारी वर्ग का प्रमोशन करने के लिए उनकी प्रोग्रेस रिपोर्ट का अध्ययन कर पाएंगे। कुछ लोगों को उनकी क्षमता के अनुसार जॉब नहीं मिल पाएगी। आज आपको माता-पिता की बात ना सुननी पड़े तो समय से घर आना ठीक रहेगा। आज आप अच्छे शेयर में निवेश करिए, धन लाभ होगा। प्रेम संबंधों में मधुरता के लिए अपने लव पार्टनर से मिलें। कुछ लोग यूरिन में इन्फेक्शन के कारण आज परेशान हो सकते हैं। अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें, खान पान पर संयम रखें। आज आपका लकी नंबर आठ है, लकी रंग बैंगनी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का पूजन करें, मोदक का नैवेद्य चढ़ाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। अपने काम में उलझे रहेंगे। आज व्यस्तता के कारण कई लोग समय से भोजन आदि नहीं कर पाएंगे। परिवार के सभी सदस्यों के साथ आज आप किसी वैवाहिक कार्यक्रम में सम्मिलित हो पाएंगे। पैसे का लेन देन आज बड़ी सावधानी से करें, विशेष करके ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते समय ध्यान रखें। अपने संबंधों में मजबूती बनाए रखें। आज ज़्यादा वजन बढ़ने से शारीरिक कष्ट में वृद्धि हो सकती है। खान पान पर संयम रखें। आज आपका लकी नंबर ग्यारह है। लकी रंग गुलाबी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी की पूजा करें, गुड़ और हरी दुर्वा चढ़ाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। अपने कला क्षेत्र में बहुत अच्छा कर पाएंगे और कला की प्रशंसा होगी, साथ में आपको सम्मान मिलेगा। माता पिता का विश्वास विश्वास जीतने का प्रयत्न करें, क्योंकि आपका लापरवाह रवैया उन्हें चिंतित कर रहा है। आज आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म अपने व्यूज और सब्सक्राइबर की वृद्धि के साथ धन स्थिति को मजबूत करेगा। आज आप अपने लव पार्टनर से संबंधों को मजबूत करने के लिए रेड रोज गिफ्ट करेंगे तो बेहतर होगा। बाहर का भोजन या खुला हुआ भोजन नहीं खाएं, नहीं तो आप फूड पॉइजन के शिकार हो सकते हैं। आज आपका लकी नंबर चार है। लकी रंग गहरा हरा रंग है। आज आपको भाग्य का साथ तिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी की पूजा करें, गणेश स्तोत्र का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। काम को लेकर काफ़ी परेशान रहेंगे। कुछ लोग का स्थान पर स्थान परिवर्तन का योग है। आज चिड़चिड़ा व्यवहार का त्याग करना बेहतर होगा। घर का माहौल इससे ठीक होगा। मित्रों की मदद से आपके पराक्रम में वृद्धि होगी, साथ ही आर्थिक उन्नति होगी। आज आप अपने पार्टनर से सभी प्रकार के मतभेदों को खत्म करके संबंधों को आगे बढ़ा पाएंगे। आज जोड़ों के दर्द से परेशान रहेंगे। आज आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए। आज आपका लकी नंबर पाँच है। लकी रंग फिरोजी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ सत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का पूजन करें, मोदक का नैवेद्य चढ़ाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। अपने काम को पूर्ण करने के लिए देर रात तक मेहनत अवश्य करें। मानसिक परेशानी ज़्यादा ना बढ़े इसके लिए घर में वाद विवाद नहीं करें। आज के दिन उधार दिया हुआ रुपया पैसा आपका फंस सकता है, इसलिए किसी को उधार नहीं दें। पैतृक संपत्ति के कारण आज आर्थिक मजबूती रहेगी।
आज अपने परिवार को संतुष्ट आप कर पाएंगे। शाम को कोई ऐसी बात होगी जिससे आप मानसिक पीड़ा में रहेंगे। तनाव मुक्त अवश्य रहें। आज आपका लकी नंबर दो है। लकी रंग पीला रंग है। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी को सिंदूर का चोला अर्पित करें, ऋतुफल चढ़ाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। नेतृत्व क्षमता के कारण किसी बड़े सरकारी अनुबंध को हासिल करने में सफल रहेंगे। परिवार में बड़े बुजुर्गों की बात मानने से बड़ी समस्या से बच पाएंगे। आज आपका शेयर मार्केट या कमोडिटी मार्केट में निवेश अच्छा रिटर्न प्राप्त करवाएगा। अपने संबंधों में आज आपको दिल की बात सुनना चाहिए, उससे आपको लाभ होगा। कुछ लोग सर्वाइकल स्पाइंडिस से कष्ट से आज जूझ सकते हैं, इसलिए अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आज आपका लकी नंबर अट्ठारह है। लकी रंग सफ़ेद रंग है। आज आपको भाग्य का साथ इकहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का पूजन करें, मिठाई चढ़ाएं, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। अपने काम में निरंतरता लाने के लिए अपनी टीम के साथ मीटिंग करें। आज के दिन परिवार के साथ अतिथि आगमन होगा। आज आपका खर्च कुछ ज़्यादा हो सकता है। मासिक बजट गड़बड़ा सकता है। आज पूरे दिन प्रेम का जाल दिल और दिमाग पर छाया रहेगा। पार्टनर के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। आज अपनी वाणी को नियंत्रित अवश्य रखें, अपशब्दों का प्रयोग करने से बचें। आज आपका लकी नंबर दो है। लकी रंग भूरा रंग है। आज आपको भाग्य का साथ चौहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात श्री गणेश चालीसा का पाठ करें, दिन आपका शुभ रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। सीनियर्स कार्य को पूरा करने के लिए दबाव बना सकते हैं। माता के स्वास्थ्य के खराब होने के कारण आज उनकी चिंता रहेगी। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, मन प्रसन्न रहेगा। नई नीतियां आपके लिए काफ़ी लाभकारी रहेगी। पार्टनर के साथ आज अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। कुछ लोग मित्रों के साथ आज अच्छा समय व्यतीत करेंगे। अनावश्यक चिंता करने से मानसिक आपको परेशानी होगी, इसलिए तनाव मुक्त अवश्य रहें। इससे कार्य में सफलता भी मिलेगी। आज आपका लकी नंबर ग्यारह है। लकी रंग गुलाबी रंग है। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी रिद्धि सिद्धि का पूजन करें। गणेश जी को मोदक और श्रीफल अर्पित करें, दिन आपका शुभ रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।